Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे अमेरिका ब्रिटेन का तीसरी बार यमन पर हमला और हूती विद्रोहियों के बारे में। हाल ही में अमेरिका और ब्रिटेन की सेना ने मिलकर हूती विद्रोहियों के कब्जे वाले इलाकों पर हमला किया है। हमले 36 ठिकानों पर किए गए हैं। इसमें हथियार रखने की जगह, मिसाइल, एयर डिफेंस सिस्टम और रडार से जुड़ी साइट शामिल है। दरअसल हूती विद्रोही लगातार लाल सागर में जहाजों को निशाना बना रहे हैं। इसके खिलाफ अमेरिका और ब्रिटेन कार्रवाई कर रहे हैं। दोनों देशों का ये तीसरा जॉइंट ऑपरेशन है। इससे पहले अमेरिका और ब्रिटेन ने 28 जनवरी और 11 जनवरी को यमन पर हमला किया था। वहीं 11 जनवरी से अब तक अमेरिका 9 बार यमन में हूती विद्रोहियों के ठिकानों को निशाना बना चुका है। अमेरिकी सेनाओं ने लगातार दूसरे दिन खाड़ी देश पर हमला किया। 3 जनवरी को अमेरिका ने इराक, सीरिया में पिचासी ईरानी ठिकानों को तबाह कर दिया था। इन हमलों में इराक के 16 और सीरिया में 18 लोगों की मौत हुई थी। इराक ने दावा किया कि मरने वालों में आम नागरिक भी शामिल हैं। सीरियाई मीडिया के अनुसार अमेरिका स्ट्राइक में नागरिकों और सैनिकों की मौत हुई है। यमन में किए गए हमलों में अमेरिका और ब्रिटेन की सेना के साथ ऑस्ट्रेलिया, बहरीन, कनाडा और नीदरलैंड की सेनाएं भी शामिल हैं। यमन में ये अटैक विमानों, जहाजों और एक पनडुब्बी के जरिए यमन की राजधानी सना, सदा और धमार शहरों के साथ-साथ होदेइदाह प्रांत में किए गए हैं। इन हमलों पर अमेरिका का कहना है कि व्यापार बाधित ना हो, इसलिए हूती विद्रोहियों को रोकना जरूरी है। अमेरिका और ब्रिटेन ने ये बयान भी जारी किया है। हूती विद्रोहियों के हमलों के चलते लाल सागर से गुजरने वाले 2000 जहाजों को अपना रास्ता बदलना पड़ा है। इन समुद्री रास्ते से जहाज दुनिया भर में इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं। इसी रास्ते पर दुनिया का करीब 15% शिपिंग ट्रैफिक होता है। हूती विद्रोहियों के हमलों से यूरोप और एशिया के बीच मुख्य मार्ग पर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को समस्याओं का सामना करना पड़ा है। इन समस्या को खत्म करने और व्यापार को बचाने के लिए हूती विद्रोहियों को रोकना जरूरी है। दरअसल इजराइल हमास जंग के चलते हूती विद्रोहियों ने गाजा का समर्थन करने के लिए लाल सागर में जहाजों पर हमले शुरू किए थे और वे शिपिंग रूट्स को निशाना बना रहे हैं। अब हम बात करेंगे हूतियों के हमलों से भारत पर क्या असर है। 23 दिसंबर 2023 को लाल सागर में एमवी साई बाबा जहाज पर हमला हुआ था। ये जहाज भारत आ रहा था और इसमें सवार ऑपरेटिव टीम के सभी 25 लोग भारतीय थे। इस पर अफ्रीकी देश गेबोन का झंडा लगा था। हमले के बाद इस ट्रेड रूट की सुरक्षा के लिए भारत ने अपने 5 वॉरशिप उतार दिए थे।
इससे पहले 19 दिसंबर को हूती विद्रोहियों ने लाल सागर में एक कार्गो शिप गैलेक्सी लीडर को हाईजैक कर लिया था। ये जहाज तुर्की से भारत आ रहा था। हूती विद्रोहियों ने इसे इजरायली जहाज समझकर हाईजैक किया था। ऐसा पहली बार हो रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी व्यापार के समुद्री मार्ग की सुरक्षा को लेकर चिंतित है। अमेरिका, चीन, भारत सहित कई देश एक साथ नजर आ रहे हैं। भारत का 80 प्रतिशत व्यापार समुद्री रास्ते से ही होता है। वहीं 90 प्रतिशत ईंधन भी समुद्री रास्ते से ही आता है। अगर समुद्री रास्ते में कोई हमला करेगा तो भारत के कारोबार पर इसका सीधा असर पड़ेगा। इससे सप्लाई चेन बिगड़ जाएगी। अब हम बात करेंगे कि हूती विद्रोही कौन है। साल 2014 में यमन में गृह युद्ध शुरू हुआ। इसकी जड़ सिया सुन्नी विवाद है। कॉर्नेजी मिडिल ईस्ट सेंटर की रिपोर्ट के अनुसार दोनों समुदाय में हमेशा से विवाद था, जो 2011 में अरब क्रांति की शुरुआत से गृह युद्ध में बदल गया। 2014 में शिया विद्रोहियों ने सुन्नी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। इस सरकार का नेतृत्व राष्ट्रपति अबद रबू मसूद हादी कर रहे थे। हादी ने अरब क्रांति के बाद लंबे समय से सत्ता पर काबिज पूर्व राष्ट्रपति अली अब्दुल्ला सालेह से फरवरी 2012 में सत्ता छीनी थी। हादी देश में बदलाव के बीच स्थिरता लाने के लिए जूझ रहे थे। उसी समय सेना दो गुटों में बट गई, यानी कि दो फाड़ हो गई और अलगाववादी हूती दक्षिण में लामबंद हो गए। अरब देशों में दबदबा बनाने की होड़ में ईरान और सऊदी अरब भी इस गृह युद्ध में कूद पड़े। एक तरफ Houthi विद्रोहियों को सिया बहुल देश ईरान का समर्थन मिला तो सरकार को सुन्नी बहुल देश सऊदी अरब का। देखते ही देखते हूती नाम से मशहूर विद्रोहियों ने देश के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया। 2015 में हालात ये हो गए थे कि विद्रोहियों ने पूरी सरकार को निर्वासन में जाने पर मजबूर कर दिया था। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.